आखिरकार भारत ने वो कर दिखाया जो इससे पहले कभी नहीं हुआ था एशिया खेलों के हिस्ट्री में हम सो से ज्यादा मेडल जीतने में काम्याब हुए है एशिया खेलों में हमें जिन खेलों में मेडल जीतना होता है वहाँ चीन, जापान, कोरिया जैसे तगड़े देशों से टक्कर लेनी होती है 2018 के जकारता एशिया गेम्स में हमने 70 मेडल जीते थे लेकिन सिर्फ 45 साल बाद हमने अपने मेडल को 1500 पसंद बढ़ा दिया है एशियन गेम्स के हिस्ट्री में ना भारत ने कभी इतने गोर्ड मेडल जीते ना इतने कभी गुल्ड मेडल जीते और 60 के दशक के बाद भारत चोथे नमबर पाया है इस बार हमने 107 में से 52 मेडल शूटिंग और अथलेटिक्स में ही जीते है एतलेटिक्स में हमने जैवेलिंग त्रो, शॉटपूर्ट, रिले रेस और 5000 मीटर दौड में गोल्ड जीते है पिछली बार की चंपियन जापान को हमने 5 एक से हरा कर होकी में गोल्ड मेडल जीता इसके अलावा क्रिकेट और कबडी दोनों में हमने गोल्ड मेडल जीता है सात्विक और चिराक शेट्टी ने हमें बैंड विंडन के डबल्स में गोल्ड दिलाया वही दिपीका पलिकल और हर्विंदर पालसंदू ने हमें स्क्वास के मिक्स डबल्स में गोल्ड में दिलवाया इसके अलावा भारत ने रोविंग, सेलिंग, वूशू, रोलर स्केटिंग, कैनोन, गॉल्फ और ब्रीज जैसे खेलों में भी मेडल जीते आर्चरी में जोती वेनम ने कुछ तीन गोल्ड मेडल जीते और वही शूटिंग की बात करें तो आश्वरी प्रताप सिंग तोमर ने चार मेडल और 19 वर्षे ईशा सिंग ने चार मेडल जीते वही बहुत सारे खेलाड़ी ऐसे भी थे जिन्होंने ना किसिंग मेडल जीते बलकि ऑल्लम्पिक 2024 जो की होने वाला है पैरिस में उनके लिए भी क्वालिफार कर चुके है भारत ने इस एशियाई खेलों में इस बार सो का पार लक्ष रखा था और उसे पार भी करके दिखाया और कई खिलाड़ियों ने नेशनल्स और गेम रेकॉर्ड्स भी तोड़े खेलों से जुड़ी ताजा जानकारी के लिए आप हमें बाकी सोचल मीडिया प्लाटपॉम पर भी फॉलो कर सकते हैं सारे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे धन्यवाद